हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी एकदम परफेक्ट तरीके से चल रही होगी गाइस। तो गाइस आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। तो गाइस इस हजार पजल की सीरीज का आज हमारा कौन सा दिन है? आज हमारा डे है 42 गाइस, ठीक है। देखो गाइस, आप अगर बिगिनर्स हो, मैं आपको एक बार बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस हजार पजल की सीरीज में मैं क्या करता हूँ, पजल और सिटिंग अरेंजमेंट को ही कवर करता हूँ गाइस, ठीक है। डेली मॉर्निंग में यह साढ़े नौ बजे क्लास होती है गाइस, ठीक है। मंडे से लेके सैटरडे तक आपको ये क्लास मिलेगी गाइस। इसमें आपको प्री लेवल के पजल हो चाहे मेंस लेवल के पजल हो, हर प्रकार के पजल को मैं कवर अप करता हूँ गाइस, ठीक है। अगर आपने टारगेट कर रखा है कि 2022 में मुझे बैंकर बनना है तो आपको हर सब्जेक्ट में अपनी पकड़ बनानी पड़ेगी, तभी आपका एग्जाम क्वालिफाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अब जो कट ऑफ जा रही है वो हाई जा रही है, ऐसे नहीं कि आप एक सब्जेक्ट में कमजोर हो तो उसकी जस्ट कट ऑफ निकाल लो तो आपका काम चल जाएगा, नहीं, सब में आपको स्कोर करना पड़ेगा, तभी आपकी जो प्री की क्वालिफाई होगी एग्जाम की कट ऑफ, ठीक है। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखो आप जो क्वेश्चन पूछा गया है ना, क्वेश्चन नंबर 83, ये पजल हमारा हमारी 80 कौन सी है, 83 पजल। इसमें ये बोला है कि 8 पर्सन है वर्किंग इन अ कंपनी, मतलब किसी कंपनी में काम करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट डेजिग्नेशन मतलब पोस्ट पे, M D, A M D, G M से लेके लास्ट जो आपकी हेल्पर वाली होगी, जो लास्ट पोस्ट होगी, ठीक है। ये आपका हिंदी मीडियम के लिए। कोशिश करना वीडियो को पॉज करना, खुद ट्राई करना, तब मेरा सॉल्यूशन देखना अगर नहीं बनता है पजल आपसे, ठीक है। चलिए देखो मेरे पास कितने पर्सन है, 8 पर्सन है। अब मुझे पता है कि 8 पर्सन, तो मैं क्या करता हूँ, 8 पर्सन को बना लेता हूँ। देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, लास्ट वाले में इधर बना लेता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसको यहाँ से हम हटा देते हैं। चलिए ये मेरी 8 पोस्ट दे रखी है। उसके बाद उसने क्या बोला यहाँ पे, ये डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट दे रखी है। एक चीज उसने बोली है कि GM is junior to AMD और एएमडी जूनियर टू एमडी, मतलब सबसे बड़ी पोस्ट क्या होगी कंपनी की, वो है एमडी, ठीक है। तो ये वाली पोस्ट कौन सी होगी, जो आपका कंपनी का एमडी होगा। दूसरा होगा एएमडी, तीसरी पोस्ट होगी आपकी जीएम की, फोर्थ है डीजीएम डेप्यूटी जनरल मैनेजर, चौथी है सॉरी पांचवी है आपकी मैनेजर की पोस्ट, उसके बाद एएम असिस्टेंट मैनेजर हो गया, ये आपका अकाउंटेंट हो गया, और यह हो गया आपका हेल्पर। ये मुझे एक क्वेश्चन में आपको दे रखा था, सारी इंफॉर्मेशन यहाँ से आपको दे रखी है। अब मैं स्टार्ट करता हूँ।
देखो यहाँ से मेरी इंफॉर्मेशन स्टार्ट होती है। या तो आप क्या करो, सारी इंफॉर्मेशन को एक बार लिख लो, या आप क्या कर सकते हो, ऐसी इंफॉर्मेशन से स्टार्ट कर सकते हो जो मेरी डेफिनेट है, ठीक है। क्योंकि आपकी जो अप्रोच होती है वही आपकी मैटर करती है एग्जाम को कैसे आप क्वालिफाई करोगे विद इन टाइम गाइस, ठीक है। चलिए यहाँ पे बोला है कि P is not A M, मतलब ए एम नहीं है कंपनी का। मुझे ये पता चल गया कि पी आपका ए एम नहीं होगा, असिस्टेंट मैनेजर नहीं होगा। अगर बोला है T is not manager, T आप कंपनी का मैनेजर नहीं होगा, ठीक है। तो ये मेरी डेफिनेट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अगर बोला है Q is junior to R, R से छोटा कौन है मेरा, क्यू है। अब पॉसिबिलिटी है वो जस्ट जूनियर भी हो सकता है, दो पोस्ट एक पोस्ट छोटा भी हो सकता है, हमें नहीं पता। आगे बोला है कि there are three designation between W and Q. W और क्यू के बीच में कितनी पोस्ट आएगी आपकी, तीन आएगी, ठीक है। बट ये पता नहीं है कि मुझे क्यू मेरा मतलब सीनियर भी हो सकता है डब्ल्यू से और जूनियर भी हो सकता है, ठीक है। ये मेरी पॉसिबिलिटी वाली केस है। आगे बोला है कि W is junior to V, V से छोटा कौन है मेरा, डब्ल्यू है, ठीक है। आगे बोला है U is senior to P, U है ना आपका, वो सीनियर किससे है, पी से। चलिए आगे बोला है कि T is just senior to S, मतलब एस से जस्ट सीनियर कौन है आपका, वो है टी, ठीक है। चलिए आगे बोला है R is not the M D and A M D, आपका ना तो आर एम डी होगा कंपनी का, ना आपका असिस्टेंट एम डी होगा, ठीक है। चलिए W is not accountant, W आपका अकाउंटेंट नहीं है, ठीक है, अकाउंटेंट नहीं है, ठीक है जी। आगे बोला कि V is junior to manager, manager से छोटा है, ठीक है। यहाँ पे लिख दूं मैं, मैनेजर से छोटा कौन है मेरा, वो है वी। अब देखो ये है वी, ठीक है। अब क्या हो सकता है कि मेरा वी अकाउंटेंट भी हो सकता है, आपका असिस्टेंट मैनेजर भी हो सकता है। अब आप वी को हेल्पर लेते हो तो बट उसने क्या बोला था आपका डब्ल्यू जूनियर है किससे, आपका वी से। तो देखो अब मैं क्या कर सकता हूँ, इंफॉर्मेशन को चेक करता हूँ, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, अब मैनेजर से छोटा है मेरा वी, तो मैं एक बार उसको ए एम ले लेता हूँ, मतलब असिस्टेंट मैनेजर उसको एक बार में ले लेता हूँ, ठीक है। अब मैं डब्ल्यू को यहाँ पे क्यों नहीं ले सकता, क्योंकि उसने पहले ही बोल दिया था कि आपका डब्ल्यू अकाउंटेंट नहीं होगा, ठीक है। तो एक बार मेरे फर्स्ट केस में क्या होगा, डब्ल्यू मेरे क्या हो जाएगा, हेल्पर हो जाएगा। अभी तक कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है जी। आगे बोला था कि डब्ल्यू और वी के बीच में आपके तीन पर्सन आएंगे, एक दो तीन, क्यू हो जाएगा डेप्यूटी जनरल मैनेजर कंपनी का, ठीक है जी। अभी तक कंडीशन मेरी सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है। आगे बोला था कि आर से आर जो है ना बड़ा है किससे, क्यू से, बट are आपका एमडी नहीं होगा ना एएमडी होगा।
आर क्या हो जाएगा कंपनी का? जनरल मैनेजर। अभी तक कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है जी। एक चीज और बोली थी कि आपका जो है ना एस से जस्ट सीनियर कौन है आपका? टी है। एस यहाँ पे ले सकते हो आप, नहीं, एस मैनेजर की पोस्ट पे ले सकते हो, ले तो सकते हो, पर यहाँ पे टी की पॉसिबिलिटी नहीं है। तो मुझे पता चल गया है ए एम डी कौन होगा मेरा, एस होगा, और टी कंपनी का हो जाएगा एम डी। अभी तक कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है जी। आगे बोला था यू है ना आपका सीनियर है किससे, यू पी से, तो यू मेरा क्या हो जाएगा सीनियर किससे, पी से, ठीक है। यहां से मेरा आंसर आ गया कंप्लीट, ठीक है। बट मैं आपको सेकंड केस भी चेक करके बताता हूँ, ठीक है, इसलिए मैं बिल्कुल जीरो से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज मैं चाहता तो इसको सॉल्व करके विद इन टाइम आपके साथ मतलब क्या है कि करवा देता, मैं मैं कर देता, बट आप समझ नहीं पाते। जो बिगनर्स होते हैं ना उनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही आपकी क्या होती है, ये पजल्स होते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, जैसे एम लिया था मैंने किसको, मैंने जैसे छोटा मेरा कौन है, वी है, तो मैं उसको एक बार अकाउंटेंट ले लेता हूँ, ठीक है। और जो वी है ना वो किससे बड़ा है, डब्ल्यू से, तो डब्ल्यू की जगह हो गई आपकी ये वाली, मतलब कंपनी का हेल्पर हो गया, ठीक है जी। आगे बोला था W and V, W and Q के बीच में तीन पोस्ट आएगी, तो देखो एक दो तीन, क्यू क्या हो जाएगा आपका, डीजीएम हो जाएगा। अभी तक कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है जी। आगे बोला था कि हाँ देखिए एक बोला था आपका आर जो किससे बड़ा है, क्यू से, तो आर किससे बड़ा हो जाएगा, क्यू से, तो देखो ये आ गया। चलिए अभी तक कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। अब एक चीज और बोली थी कि आपका जो टी है ना जस्ट सीनियर किससे है, एस से। यहाँ पे एस तो मैं ले लूंगा, बट टी यहाँ पे क्यों नहीं आएगा, उसने पहले ही बोल दिया था कि टी आपका कंपनी का मैनेजर नहीं होगा। एस आपका ई एम डी हो जाएगा और टी आपका कंपनी का एम डी हो जाएगा, ठीक है जी। अब लास्ट इंफॉर्मेशन ये वाली, यू किससे बड़ा होगा मेरा, पी से। कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है, बट उसने एक चीज बोली थी पी आपका जो है ए एम नहीं होगा कंपनी का। देखो बोला था ना मैंने, देखो यहाँ पे पी आपका not a M, assistant manager नहीं होगा कंपनी का, ठीक है। तो यहाँ से ये हो जाएगा गलत, जो मेरा आंसर आएगा वो आएगा फर्स्ट केस से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर PUZZLE नंबर 84 कहती है, ये आपके पास क्या है, एक मंथ बेस्ड पजल है। इसमें 8% दे रखे हैं, are planning for the vacation और डिफरेंट मंथ्स, मतलब ये प्लानिंग करते हैं वेकेशन पर जाने के लिए, अप्रैल मई जून जुलाई, ये आपके 4 मंथ दे रखे हैं और 2 डेट दे रखी है, या तो वो 4 तारीख को जाते हैं या 23 तारीख को कंपनी की वो जाते हैं, ठीक है गाइस। चलिए अब ये आपका हिंदी मीडियम के लिए कोशिश करना, वीडियो खुद ट्राई करना, ठीक है, नहीं बनता है देन मेरा सॉल्यूशन देखना गाइस, ठीक है। चलिए अब देखो मेरे पास क्या है।
मेरे पास उसने बोला एक तो चार तारीख है और एक मेरे पास तेईस तारीख है, तो एक बार चार और तेईस हो जाएगी, ये किस किस मंथ की हो जाएगी आपके, ये हो जाएगी आपके अप्रैल मंथ की, है ना। क्योंकि इसको थोड़ा इरेज कर देते हैं हम, एक एक चीज़ आपको साफ सुथरे तरीके से कराऊंगा ताकि आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा, मैं एक गारंटी देता हूँ अगर आपने सारी क्लासेस देख ली तो, ठीक है। एक हो जाएगा आपका चार और तेईस तारीख हो जाएगी ये मई मंथ की, ठीक है। एक हो जाएगी चार और तेईस आपके किस मंथ की, ये हो जाएगी आपके मई मंथ की, ठीक है। सॉरी मई तो हो गया ना हमारा, ये हो जाएगा आपका जून मंथ का। एक चार और तेईस हो जाएगी आपकी किस मंथ की, ये हो जाएगी आपकी जुलाई मंथ की। और इसमें आपके चार ही मंथ दे रखे तो ये हो जाएगा हमारे यहाँ से, इसको मैंने पाँच बना दिया था, कोई बात नहीं, हमारे पास चार ही मंथ है, ठीक है। चलिए अब देखो ये हमारे पास डेफिनेट इन्फॉर्मेशन हो गई सारी कुछ हमें ये ऐसे दे रखी है, ठीक है। एक चीज़ और बता दूं आपको, आपको ये भी ध्यान रखना है कौन सा मंथ कितने दिन का होता है। तो ये होता है आपका तीस, मई होता है आपका इकतीस का, जून होता है आपके तीस दिन का, और जुलाई होता है आपके इकतीस दिन का, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से स्टार्ट अनवांटेड साउंड को कृपया करके इग्नोर कर देना, ठीक है। यहाँ पे बोला है B is planning for the vacation in a month of odd number of days and odd number of date. मतलब बी जो है ना वेकेशन जाता है थर्टी वन डेज वाले मंथ में, और उसकी जो डेट होती है वो इवन सॉरी ऑड डेट होती है, मतलब वो तेईस तारीख को जाएगा, ये कंफर्म हो गया। तो मेरे पास दो केस बनेंगे अब, क्या बनेंगे, दो केस। या तो क्या है आपका बी मई की तेईस तारीख को जाएगा, है ना, या वो क्या आएगा आपका जुलाई मंथ को जाएगा, ठीक है। ये दोनों क्या होते हैं आपके इकतीस दिन के होते हैं, ठीक है जी। इसको इरेज कर देते हैं हम, ये हमारी इंफॉर्मेशन हो गई। आगे बोला है कि only one person plan between B and G. B और जी के बीच में आपके क्या आएंगे, एक पर्सन आएगा, या तो वो पहले भी आ सकता है या बाद में भी आ सकता है, ठीक है। तो देखो इस केस में बी के ऊपर जी आ सकता है और नीचे भी आ सकता है। तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर भी दो केस बना देता हूँ, दोनों के दोनों, ठीक है। जब मेरा क्या होगा, बी के ऊपर मेरा एक बार जी आ जाएगा, है ना, देखो यहाँ पे एक पर्सन है ना उसके बीच में, और एक बार मेरा बी के नीचे आ जाएगा। बट इसमें देखो थर्ड केस में एक ये आ जाएगा मेरा जी, इस केस में क्या होगा, ऊपर ही आएगा मेरा जी, ठीक है जी। बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ, एक एक चीज बेसिक से कवर करा दूंगा, मैं गारंटी देता हूँ एक भी क्वेश्चन आपका स्किप नहीं होगा, चाहे मेंस लेवल के पजल भी ले लो आप, ठीक है। आगे बोला है कि the number of person plan before D is same as the after C, मतलब जितने पर्सन आपके डी से पहले होंगे उतने आपके सी के बाद होंगे, ठीक है। चलिए आगे बोला कि there are three person planning between B and D. B और डी के बीच में तीन पर्सन आएंगे। अब पॉसिबिलिटी ये कि ऊपर भी आ सकता है बी और नीचे भी आ सकता है। चलिए फर्स्ट केस, एक दो तीन, डी की जगह पॉसिबल नहीं ना, तो इस केस में नीचे आएगा मेरा डी, एक दो तीन, ये आ गया मेरा डी। सेकंड केस में ऊपर पॉसिबल है एक दो तीन नहीं, तो इस केस में भी आपका नीचे आएगा, तो ये आ गया मेरा डी। थर्ड केस देखो, एक दो तीन, इस केस में क्या होगा मेरा डी ऊपर आएगा, ठीक है। अब एक चीज उसने बोली थी कि डी के जितने ऊपर रहेंगे उतने आपके सी के रहे, तो डी के ऊपर कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सी के नीचे भी सात हो जाएंगे। इस केस में भी सी मेरा यहाँ आएगा, ठीक है। अब इस केस में देखो, इसमें क्या आपके एक दो तीन पर्सन है, तो सी के बाद भी तीन होंगे, एक दो तीन, ये आ जाएगा मेरा सी, ठीक है। इन दोनों इंफॉर्मेशन को यहाँ से हटा देते हैं क्योंकि हमारी हो चुकी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट बोला है कि H plan before E but not before A, मतलब एच जो है ना किससे पहले प्लानिंग करेगा, आपका ई से पहले, बट वो ए के बाद आएगा, कौन मेरा एच, ठीक है। अभी हमें नहीं पता। Both H and F are plan same month, H और एफ है ना आपके वो सेम मंथ में आएंगे, ठीक है, सेम मंथ में, मतलब क्या है, अब देखो सेम मंथ कैसे यहाँ पे है क्या पॉसिबल, देखो ये पॉसिबल है जगह, इस केस में देखो पॉसिबल है क्या आपकी सेम मंथ की, नहीं ना, तो इस केस में क्या हो जाएगा मेरा, ये केस क्या हो जाएगा यहाँ से पॉसिबल नहीं है सेम मंथ की तारीख, मतलब सेम मंथ में पॉसिबल नहीं था वो हमारा इसके अंदर, ठीक है। चलिए अब इस केस में देखो आपके यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है, और इस केस में मेरे ये दोनों पॉसिबल है अप्रैल मंथ में, तो यहाँ पे लिख दूं मैं एच और एफ में से एक आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है, और इस केस में क्या होगा वो अप्रैल मंथ में आ जाएंगे दोनों, बट अभी ये नहीं पता कौन ऊपर आएगा कौन बाद में आएगा। बट एक चीज इसमें देखो, ए के बाद एच होना चाहिए, अब यहाँ पे पॉसिबल है क्या ए के बाद, नहीं ना, तो ये केस भी क्या हो जाएगा मेरा कैंसिल हो जाएगा, जो मेरा आंसर आएगा वो ओनली फॉर फर्स्ट केस से आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो इसमें देखो आप, अब ए की जगह कंफर्म हो गई, ए मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पे आ जाएगा, है ना, क्योंकि ए की जगह तभी तो एच यहाँ पे लो चाहे यहाँ पे लो, ये कंफर्म है मुझे, ठीक है जी। अब लास्ट पर्सन कौन बचा मेरा, ई, तो ई मेरा क्या आ जाएगा यहाँ पे आ जाएगा।
ठीक है जी। अब देखो आगे बोला है the number of person plan between H and C same as the A and E. जितने पर्सन आपके एच और सी के बीच में होंगे उतने आपके ए और ई के बीच में होंगे, ठीक है जी। चलिए देखो अब ए और ई के बीच में देखो एक दो तीन है। अनवांटेड को साउंड को कृपया करके इग्नोर कर देना गाइस। ए और ई के बीच में कितना है, एक दो तीन, मतलब एच और सी के बीच में भी तीन होने चाहिए। अगर सपोज आप एच को यहाँ पे लेते हो तो एक दो तीन चार हो रहे, मुझे पता चल गया एच मेरा होगा चार जून को, ठीक है, और ये हो जाएगा मेरा एफ, यहाँ से ही कैंसिल हो गए, तो एक दो तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है ना, तो ये मेरा होगा आंसर गाइस, ठीक है। इसलिए बोलता हूँ आप या तो क्या करो सारी इन्फॉर्मेशन को लिख लो, या आप क्या करो ऐसी इन्फॉर्मेशन स्टार्ट करो जिससे मेरा क्या हो कंडीशन बाकी जो है ना इन्फॉर्मेशन वो कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखो ये मेरा आंसर आ गया यहाँ से। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया ये बोल रहा है कि आपके पास एट पर्सन है sitting around a circular table, मतलब एक टेबल के चारों ओर बैठे हैं, सम आर फेसिंग इनसाइड और सम आर फेसिंग आउटसाइड। अभी तक हमने ऐसे क्वेश्चन किए जिसमें क्या था सभी का फेस इनसाइड था या सभी का फेस आउटसाइड है। अब हम वो क्वेश्चन करें जिसमें कुछ का फेस इनसाइड है कुछ का फेस आउटसाइड है गाइस, ठीक है। ये आपका हिंदी मीडियम के लिए तो ट्राई करना एक बार, तब अगर नया बने तब मेरा सॉल्यूशन देखना गाइस, ठीक है। चलिए देखो अब मेरे पास एट पर्सन है, ठीक है। चलिए एट पर्सन ले लेता हूँ मैं, ठीक है। ये मुझे ये पता है कि मेरे पास एट पर्सन है, बट मुझे ये नहीं पता कि किसका फेस क्या होगा और किसका फेस क्या होगा, ठीक है। मुझे ये पता है कि कुछ का फेस इनसाइड होगा और कुछ का फेस आउटसाइड होगा, इसलिए हम क्या करेंगे इस इंफॉर्मेशन को डिकोड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखो ये हो गया मेरा कुछ का फेस इनसाइड और कुछ का फेस आउटसाइड। अब देखो यहाँ से स्टार्ट हुआ है, A sit third to the right of N, N के थर्ड राइट में कौन बैठेगा मेरा, ए बैठेगा, ठीक है। चलिए आगे बोला है कि there is two people sit between N and B, N और बी के बीच में आपके दो पर्सन है, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी है कि वो लेफ्ट में भी आ सकता है एन के और राइट में भी आ सकता है, ठीक है। आगे बोला है कि C sit second to the left of B, B के सेकंड लेफ्ट में कौन आएगा मेरा, वो आएगा सी, ठीक है जी। आगे बोला है कि there is three people sit between B and K, B और के के बीच में आपके तीन पर्सन है, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी है कि वो के के लेफ्ट में भी आ सकता है और राइट में भी आ सकता है, ठीक है। चलिए आगे बोला है कि D sit second to the left of L, L के सेकंड लेफ्ट में कौन बैठेगा मेरा, वो बैठेगा D. Who is not immediate neighbour of A, वो किसके लिए आया आपका, एल के लिए। एल जो है ना आपका वो किसका पड़ोसी नहीं है, वो ए का पड़ोसी नहीं है, ठीक है। चलिए अब आगे बोला है immediate neighbour of N face same direction as N, ये हम ध्यान रख लेंगे। एन के जो पड़ोसी है वो सेम डायरेक्शन देखेंगे जैसे एन के। अगर आप सपोज एन आपका इनसाइड दिख रहा है तो दोनों पड़ोसी भी इनसाइड देखेंगे, अगर एन आपका आउटसाइड है तो दोनों पड़ोसी भी आपके आउटसाइड होंगे, ठीक है जी। L sit third to the left of A who face the centre. यहां से आप इंफॉर्मेशन को स्टार्ट कर सकते हो कि जो आपका है ना, देखो कैसे कि आपका एन का फेस क्या होगा, ए का फेस क्या हो जाएगा, ए का फेस हो जाएगा आपका सेंटर की तरफ, और उसके थर्ड लेफ्ट में क्या हो जाएगा मेरा एल हो जाएगा। तो देखो एक दो तीन, ये किसकी जगह हो जाएगी मेरी एल की, हो गई। ये देखो यहां से आगे बोला है the immediate neighbour of A face opposite direction to A, मतलब ए के अपोजिट देखेंगे। अगर ए आपका इनसाइड है तो दोनों पड़ोसी आपके आउटसाइड हो जाएंगे, ए आउटसाइड है दोनों पड़ोसी आपके इनसाइड हो जाएंगे, ठीक है। देखो ए इनसाइड है मतलब ये दोनों पड़ोसी क्या हो जाएंगे मेरे आउटसाइड हो जाएंगे, ठीक है जी। अब एक चीज बोली थी कि एन के थर्ड राइट में मेरा ए है, एन यहाँ पॉसिबल है क्या, एक दो तीन, तभी तो पॉसिबल है। यहाँ मुझे पता चल गया एन आपका ये कंफर्म होगा, उसके थर्ड राइट में देखो एक दो तीन आ गया, और एन का फेस आउटसाइड होगा तभी उसके थर्ड राइट में पॉसिबल है, ठीक है जी। ये हो गया मेरा। अब एक बोला था कि एन और बी के बीच में आपके दो पर्सन है, इसके राइट में देखो एक दो, यहाँ पे पॉसिबल नहीं ना, तो इसके लेफ्ट में आएगा एक दो, ये किसकी जगह हो जाएगी मेरी बी की जगह हो जाएगी, ठीक है जी। अब देखो बी के सेकंड लेफ्ट में मेरा सी है, अगर आप इसको इधर लेते हो फेस आउटसाइड तो एक तो यहाँ पे पॉसिबल है सी नहीं ना, तो इसका फेस क्या हो जाएगा इनसाइड, और उसके सेकंड लेफ्ट में क्या हो जाएगा सी हो जाएगा, तो सी यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब हाँ एक चीज और, बी और के के बीच में आपके तीन पर्सन है, तो बी के थर्ड लेफ्ट में देखो, सॉरी बी के लेफ्ट में देखो एक दो तीन, यहाँ पे के, राइट में देखो एक दो तीन, मतलब लेफ्ट लो चाहे राइट लो, के की जगह कंफर्म हो गई ये वाली हो जाएगी, ठीक है। अब लास्ट बोला था डी के सेकंड लेफ्ट में आपका एल होना चाहिए, है ना, हाँ कहाँ था, इधर ये रहा, D is second to the left of L, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे डी एल मुझे पता, हाँ देखो ये रहा एल, ये रहा। अब इसके, हाँ इसके सेकंड लेफ्ट में डी कैसे पॉसिबल, अगर आप इसका सेंटर की तरफ लेते हो तो इसका इधर आएगा, ये डी नहीं पॉसिबल है, तो इसका फेस क्या हो जाएगा मेरा आउटसाइड, तभी इसके सेकंड लेफ्ट में डी आपका यहाँ पे पॉसिबल है, ठीक है। अब बचाओ पर्सन कौन है आपका, देखो ए आ गया, बी आ गया, सी आ गया, डी, के एल एम, एम क्या हो जाएगा ये, ठीक है, चलिए ये आ गया। बट मुझे ये चीज़ पता थी जो आपके इमीडिएट नाइबर ऑफ एन है ना, उनके जो नाइबर है ना ए, वो सेम डायरेक्शन कैसे है किसके, जैसे एन के है। एन आपका आउटसाइड है तो सी भी आउटसाइड हो जाएगा और के भी आउटसाइड हो जाएगा। तो यहाँ से मेरा क्या हो गया, आंसर कंप्लीट। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ या तो क्या करो सारी इन्फॉर्मेशन को एक बार लिख लो, उससे क्या होगा आपका टाइम बचेगा। अदरवाइज क्या करोगे, अगर सपोज पॉसिबिलिटी अगर ज़्यादा आ गई, आप क्या करो फिर क्वेश्चन में जाओगे फिर देखोगे, इससे बेटर है आप क्या करो कॉपी में लिख लो या पेजेस में लिख लो, ठीक है। उससे क्या होगा आपकी जो टाइम बच जाएगा गाइस, ठीक है। और टाइम ही मैटर करता है किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो आज के लिए हमारे पास ये तीन क्वेश्चन थे। अगर आपको लगता है कुछ चैनल से सीखा है तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और ये बेल आइकन जरूर दबाना, जितने भी क्लासेस के नोटिफिकेशन है आपको टाइम से टाइम मिलते रहेगा, ठीक है। और एक बार मैं दोबारा बता दूं, इस क्लास की टाइमिंग होगी मॉर्निंग में साढ़े नौ बजे, ठीक है। डेली मिलेंगे आपको मंडे से लेके सैटरडे तक, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Best of luck, thank you guys.